गाइस, आज की इस वीडियो में MP Police Constable एग्ज़ाम के लिए जीके प्लस मैथ के क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। गाइस, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, राज्यपाल को शपथ जो है वो कौन दिलवाता है या कौन करवाता है? तो ये राज्यपाल को शपथ कौन कर दिलवाता है? ऑप्शन डी, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। अगला है, भारत में योजना अवकाश कब हुआ था? तो भारत में योजना अवकाश हुआ था ऑप्शन ए उन्नीस सौ छाछठ में अकाल के बाद। नेक्स्ट है, दिलवाड़ा जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? Option B Rajasthan. Next है, नेपाल की राजधानी कहाँ पर है? तो नेपाल की राजधानी हो जाएगी ऑप्शन सी काठमांडू। नेक्स्ट है, प्लेइंग इट माई वे किसकी आत्मकथा है? तो प्लेइंग इट माई वे किसकी आत्मकथा है? Option C Sachin Tendulkar. Newton के गति का कौन सा नियम जड़त्व की व्याख्या करता है? तो न्यूटन का जो पहला नियम है ये जड़त्व की व्याख्या करता है। एंडोस्कोपी विधि प्रकाश के किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो ये कार्य करती है ऑप्शन ए पूर्ण आंतरिक परावर्तन। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक है? तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक होता है? ऑप्शन ए ऊर्जा का, एनर्जी का। और एनर्जी का एक और मात्रक होता है जूल। और जितनी प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं उन सभी का मात्रक होता है जूल। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, लेकिन एसिटिलीन नहीं है। अगला है, निम्न में से कौन जंतु कोशिका में उपस्थित अनुपस्थित रहता है? तो कौन अनुपस्थित रहता है? ऑप्शन सी लवक। अगला क्वेश्चन है, यदि m एवं n दो प्राकृतिक संख्याएं हैं तथा m की power n is equal to पच्चीस, तो n की पावर m का मान क्या होगा? तो हमें पता है m की n पावर n क्या है, पच्चीस है। तो यहाँ पर m की पावर n is equal to क्या हो जाएगा, पच्चीस को पाँच के घात दो लिख सकते हैं। यहाँ पर m की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी, और n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, n की वैल्यू हो जाएगी दो।
तो हम लोग निकाल सकते हैं एन की पावर एम, तो एन का वैल्यू कितना है दो और एम का वैल्यू कितना है पाँच, तो आंसर क्या हो जाएगा दो की घात पाँच, मतलब two into two into two और क्या हो जाएगा टू इंटू टू, तो ये आपका आ जाएगा थर्टी टू। तो आंसर क्या हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, तो option D is right answer. अगला क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा है, बस दिमाग लगाना है। साइकिल के एक पहिए की त्रिज्या है बयालीस सेंटीमीटर, तो साइकिल का एक पहिया है, त्रिज्या आर बराबर कितनी है बयालीस सेंटीमीटर, तो 400 चक्कर में कितने मीटर जाएगी, मतलब दूरी पूछी जा रही है। तो गाइस देखिए जब एक चक्कर लगाएगी तो साइकिल का पहिया क्या होता है, वृत्ताकार होता है, तो एक चक्कर में पूरी परिधि लगाएगी, साइकिल का पहिया पूरा घूमेगा, मतलब पूरी परिधि घूमेगी, तो एक चक्कर पूरा करने में तय की गई दूरी क्या हो जाएगी, टोटल परिधि हो जाएगी। परिधि क्या होती है वृत्त की, टू पाई are, तो टू इंटू पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात, आर की वैल्यू हो जाएगी बयालीस, तो यहाँ सात से काटेंगे सात छंग बयालीस, तो आपकी जो एक चक्कर लगाने में तय की गई दूरी कितनी है, टू इंटू बाईस इंटू छः। अब चार सौ चक्कर लगाने में कितने मीटर जाएगी, तो चार सौ चक्कर लगाने में कितने मीटर चलेगी, तो चार सौ का हम लोग निकाल लेंगे, ये हो, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टू इंटू बाईस इंटू छः, अब इसके पूरे का मल्टीप्लाई होगा, तो गाइस ये आपका कितना आ जाएगा, तो गाइस देखिए ये आपका जो आएगा ये सेंटीमीटर में वैल्यू है, क्योंकि इसमें देखिए सेंटीमीटर है और इसमें मीटर में पूछा जा रहा है, तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, सौ का डिवाइड कर देंगे, तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, बाईस चौक अट्ठासी ये हो जाएगा, और इंटू चार और इंटू कितना है छः, इसका मल्टीप्लाई करके आपका आंसर आएगा दस सौ छप्पन, दस सौ छप्पन is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। एक सौ अस्सी कोण का मान रेडियन में क्या होगा, तो देखिए एक सौ अस्सी डिग्री का मान रेडियन में बताना है, तो ये हो जाएगा पाई, क्योंकि ये पाई में कन्वर्ट हो जाएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन है zero point three six plus एक बटे पच्चीस, इसकी वैल्यू क्या हो गई, तो देखिए जीरो पॉइंट थ्री सिक्स को ऐसे ही रखा रहने देंगे और एक में पच्चीस का डिवाइड करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फोर। अब इसको दोनों को जोड़ देंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा zero point four zero. Option A is right answer. अगला है चार सौ रुपये का बीस प्रतिशत, मतलब चार सौ रुपये है उसका बीस परसेंट मतलब बीस बटे सौ, और प्लस एक सौ पचास रुपये का तीस प्रतिशत मतलब तीस बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो कटा, फिर एक जीरो से एक जीरो, दो जीरो से यहाँ दो जीरो कट जाएगा, बीस चक्कू अस्सी ये हो जाएगा, प्लस पंद्रह दिया पैंतालीस ये हो जाएगा, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा एक सौ पच्चीस रुपया।
Option A is right answer. अगला क्वेश्चन है बाईसवां, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या नौ से पूरी तरह विभाजित है? तो नौ का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, विभाजित होने की शर्त क्या होती है? जो ऑप्शन आपके दिए हैं इनके सारे डिजिट को योग कर लो, मतलब जोड़ लो, और उसमें नौ का भाग देकर देखो, अगर चला जाता है तो वो डिविजिबल हो जाएगा। तो इसमें जो डिविजिबल होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। तो इसको जोड़ लेते हैं, छः दो कितना होता है आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस, बीस आठ अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ छत्तीस। तो छत्तीस के नौ से डिविजिबल है तो हो जाएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बाकी तीन में ट्राई करोगे तो आपका डिविजिबल नहीं होगा, तो ऑप्शन ए ट्राई कर सकते हैं। एक और सात कितना होता है आठ, आठ में जीरो जोड़ेंगे तो आठ, आठ में एक जोड़ेंगे तो नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस सात छब्बीस। तो छब्बीस ये नौ से डिविजिबल नहीं है। बाकी के ऑप्शन ट्राई करोगे तो भी नहीं होगा, तो option B is right answer. आपका अगला क्वेश्चन है, एक त्रिभुज की भुजाएं ए बी सी हैं, तो बाल बना लेते हैं, एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं, कोई भी त्रिभुज बना लो, इसकी एक भुजा ए ये हो गई और एक बी ये हो गई और सी ये हो गई, तो क्षेत्रफल क्या होगा? तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो आधार इंटू ऊंचाई। तो एक बटा दो आधार कितना है, ए है, और ऊंचाई कितनी है, वी। तो आपका आंसर क्या आ गया, ये आपको सी भी मान सकते हो और इसको वी भी मान सकते हो, तो आपका एक बटे दो ए इंटू वी हो जाएगा। तो देखिए गाइस, एक तो ये क्षेत्रफल निकला, और दूसरा क्षेत्रफल निकालने का फार्मूला होता है under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। तो option C is right answer. Guys आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.